किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम चने की फसल में दो ज़रूरी दवाओं के स्प्रे के बारे में बात करेंगे, जिन दवाओं का स्प्रे करने से चने का उत्पादन 30 प्रतिशत तक बढ़ सकता है। तो उन दवाओं के क्या नाम है और उन दवाओं का स्प्रे कौन सी अवस्था में और कितनी मात्रा में करना चाहिए, तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास है घंटे के निशान को भी ज़रूर दबा दीजिए। किसान भाइयों, अब सबसे पहले तो यह बात करते हैं कि चने की कौन सी अवस्था में हमें स्प्रे करना चाहिए। तो अगर हमारे चने की मौजूदा कंडीशन को देखें तो इस समय पर हमारे चने की फसल में फुटाव बहुत ही अच्छा है और अगर फ्लोरिंग के बारे में बात करें तो लगभग 10 दिनों के पश्चात हमारे इन चनों में फ्लोरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आपके चने की फसल भी ऐसी कंडीशन में है तो आप अपने चने में इन दो दवाओं का स्प्रे ज़रूर करें। अब अगर बात करें कि हमें कौन-कौन सी दवाओं का स्प्रे करना चाहिए तो किसान भाइयों, मैंने अपने चनों की इन फसल में आज दो दवाओं का स्प्रे किया है, जिनमें से पहली दवाई है कृषि रसायन कंपनी का पोषक सुपर स्टार टॉनिक और दूसरी दवाई है emamectin benzoate पाँच प्रतिशत एस जी। अगर इन दवाओं के बारे में थोड़ी डिटेल से बात करें तो जो पोषक सुपर स्टार टॉनिक है उसमें कंटेंट होता है जिब्रेलिक एसिड 0.45% डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब कि एस एल फॉर्मूलेशन में। किसान भाइयों, मैंने इस टॉनिक का प्रयोग इसलिए किया है क्योंकि जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे करने की वजह से चने में फुटाव बहुत ही अच्छा होगा। हमने इन चनों की बुआई 16 इंच की दूरी पर कर रखी है, मतलब कि एक लाइन से दूसरी लाइन के बीच की दूरी 16 इंच है, जिसकी वजह से चनों में गैप काफ़ी ज़्यादा है। तो मैंने जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे इसलिए किया है क्योंकि चने में ज़्यादा से ज़्यादा फुटाव हो सके और चने में बिल्कुल भी गैप ना बचे। और मैं पिछले 2-3 सालों से पोषक सुपर टॉनिक का स्प्रे कर रहा हूं और मुझे इस टॉनिक का काफ़ी बेस्ट रिजल्ट मिल रहा है, इसलिए मैंने अब की बार भी पोषक सुपर स्टार टॉनिक का प्रयोग किया है। इसके अलावा मैंने emamectin benzoate का प्रयोग इसलिए किया है क्योंकि मुझे अपने चनों की फसल में कुछ पौधों पर छोटी-छोटी इल्लियाँ दिखाई दी, जो इल्लियाँ पत्तियों को नुकसान पहुंचा रही हैं तथा चने की नई-नई शाखाओं को भी काट रही हैं। तो उन छोटी-छोटी इल्लियों को कंट्रोल करना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए मैंने emamectin benzoate पाँच प्रतिशत एसजी टेक्निकल वाले कीटनाशक का प्रयोग किया है। तो अब अगर इन दोनों दवाओं की मात्रा के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, मैंने पोषक सुपर स्टार टॉनिक का प्रयोग 250 ml प्रति एकड़ की दर से किया है, मतलब कि 15 लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में मैंने 25 ml प्रयोग किया है। और emamectin benzoate का प्रयोग मैंने 100 ग्राम प्रति एकड़ की दर से किया है, मतलब कि 15 लीटर पानी वाले स्प्रे पंप में 10 ग्राम। तो किसान भाइयों, हमारा वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि अगर आपके चने की फसल भी ऐसी कंडीशन में है, आपके चने में भी फूटाव कम है और अगर छोटी बड़ी इल्लियों का अटैक हो रहा है तो आप कृषि रसायन कंपनी के पोषक सुपर स्टार टॉनिक और emamectin benzoate का प्रयोग जरूर करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।